पूर प्रधानमंत्री आटल विहरी वाजपई 25 दिसंबर को 90 साल के होने जा रहे हैं हमार साथ है बातचीत करने के लिए उनके पूरे जीवन पर उनके 60 साल के पुराने सही होगी लालकिशन आडवानी जो भारत के प्रधानमंत्री बेड़े आडवानी जी 60 साल का याराना कुछ एक आज चीज ऐसी हो अब ऐसे पहलो तो कोई निकालना मुश्किल होगा कि जो कभी सामने नहीं आए लेकिन हाँ यह जरूर है कि बहुत कम लोग जानते हैं कि उनकी अद्भुत वक्तृत्व कला को जब मैंने पहली बार सुना तो मैं सोचने लगा मैं कहीं गलत पार जानते हैं क्या अब इस पार्टी में मुझे इतना महत्व देते है अटल जी स्वहम और मैं कभी भी इस पार्टी में कोई उत्तरदाहित्व समालने के लिए मैं अपने को योग यह नहीं मानता हूं इस प्रकार की क्षमता जहां पर नित्रत्व में है जैसी मैंने अटल जी में इन दो-तीन सप्ताहों में साथ रहने पर देखी है वह मुझ में तो आई नहीं सकती और इसलिए मुझ में उन्होंने कॉम्पलिक्स पेला पेदा कर दिया पहली पहली उस लंबी यात्रा में अज भी है वह अभी भी है, अभी भी है, मानता हूँ, के और कही बार मैंने उनको कहा भी, मैंने कही मुझे मद दीजी काम, पहले सु शुरू में मुए अध्यक्स बनने कोई तयार नहीं था, और जब मुझे, के भाई मुझे दू साल हो गए, अब मैंनी रहूंगा, अब आप बनो, मैंने क मैं नहीं बन सकता, मैं लिख लेता हूँ, और वो भी अंग्रेजी में, बाकी मुझे में किसमता नहीं है, आपकी जैसी, और फिर सबसे बड़ी बात ही है, मैं बहुत प्रोजेक आदमी हूँ, खावय आता नहीं, और इसलिए हल्की फुल्की बात भी नहीं आती, मैं कोई म करजाक नहीं कर सकता, विनोद नहीं कर सकता, हुबर और विट आटोटली लेकिंग इन में, और इसलिए जिस प्रकार से आप गंबीर से गंबीर बात भी सहज रूप से लोगों को सम्झा सकते हैं, मैं नहीं कर पाता, यह उसका परिणाम हुआ, जो को लोगों को पता नहीं कोई ऐसा आनुभा उनके साथ आपका, जब आपको लगा कि उनके और आपके विचार बिलकुल मेल नहीं खाते हैं, कई जगाओं पे ऐसा बहुत कम, विचार मेलनी खाते ऐसा तो बहुत कम, अभी कभी छोटी-पोटी बात में फरक हो जाता था बाकी, बाकी में, बात यह है कि मूलत अगर किसी एक विचारधारा में निश्ठा है, और यह समझ में आता है कि यह सारी विचारधारा उसके पहलू कई होंगे, यह समझोता नहीं करेंगे, तो फिर कोई दिक्कत खास नहीं होती है, हमेशा खबरे आती थी इंखिलाल केशन आडवानी जो है, वो हाटकोर बीजेपी हेडलाइनर है, हाडलाइनर है, लाटल वेरिवाजपई बहुत उधारवादी है, यह हमेशा खबरे आती थी, कभी इस पर मैंने एक आज बार उन से बात की, मैंने का कि यह जो है आपके बारे में कि आप बहुत उधार है, और मैं हाडलाइनर हूँ, यह एगर भ्रम लोगों के मन में बना रहे तो उसमें नुक्सान नहीं होगा पार्टी को, फाइदा ही होगा, यह मैंने उनको जरूर कहा था उस पर उनका कुमेंट नहीं से क्या फाइदा होगा, पेरे का फाइदा यह होगा कि आपकी बातों को लोग सहज रूप से स्वीकार करेंगे, करेंगे अदवानी से सला करेंगे तो फिर वो बिगड जाए आप ममला, इस यह अटल जी से जितनी बात होगी उसका फाइदा उ लिक्समा सब्सकर्ण, उसके बाद discriminatory reaction उनका उए самों, बहींपर, मैं जैसे यहाइ मन्च पर बैठा है, तो उनोंने किया किया मैं मैंने कहा क्या किया, उन्हों ने कहा किया, उन्होंने कहा कि मुझसे भी तो बात में कैचा मैं ऑन्ने का आप से बात करके क्या करता मैं, मेर अपनी और मैं आपको कह सकता हूं कि आखिर तो अध्यक्ष किनाती इतना तो अधिकार ही मुझे, यही मैंने कहा उनको, वो बहुत उस दिन खिन्न हुए मुझसे, दुखी तो नहीं कहलेकर मुझसे खिन्न हुए, कि मुझसे बात किये बिना यसे कैसे घुजरा कर दी, और वो मैं आपको फ्रेंक्ली कहूं कि मुझे लगता है था कि शायद कुछ लोगों के मन में है कि नहीं, अब यह रामरत यात्रा इन्होंने की है, उसका बहुत अच्छा असर है, अड़वानी बन जाए, कुछ लोगों के मन में था। आपको कभी लगा कि जो विदेश नीती आज है, उसमें कहीं अंतर उनके विदेश नीती और आज के, नहीं, नहीं, कोई अंतर नहीं है, कोई खास, और विदेश नीती तो उनकी प्रिय विशय इसनाते थी, कि जब पहली बार केंद्र में कॉंग्रेस पार्टी की सरकार न रह करके हैं, और एक विपक्ष की सरकार बनी, जिसके प्रदान मंत्री मुराजीवा ही थे, ये 1977 में अ अमरजनसी के बाद जो हुआ, तो उसमें भी एक प्रकार से अटल जी को और मुझे मुराजी भाई ने चोईस दिया, कि आप क्या पसंद करें तो मैंने जैसे अपना चोईस बताया उनको, मैंने कहा कि मैं तो पत्रकार रहा हूँ, और आज ये चुना हुआ है, अमरजनसी क और पत्रकारों को जिस प्रकार की कुंठाय सेनी पड़ी, उसके बाद मुझे स्वैम को लगता है कि मुझे अगर ये दायत्व मिले, इंफोर्मेशन और ब्रोड़कास्टिंग पोर्टफोलियो प्राप्त हो, तो मैं उनके उपर जो गंभीर प्रतिबंद लगे हैं, उन अगत दे सकों, और उनोंने मुझे दिया, उसी प्रकार से मैं मानता हूं कि अटल जी ने भी उनको का कि मुझे फॉर्म मिनिस्ट्री दे तुम मैं न्याय करूंगा, और उनोंने किया, मेरा अंदादा है, मैं जानकारी तो मैं नहीं कह सकों, लेकिन जिस प्रकार से सहज ज़ता तो उनोंने कहाँगा, मुझे से पूछा तो उनसे भी पूछा हो गहाँगा, आद्वानी जी आपने ब्लॉग लिखा था, आज से लगभग दो साल पहले, कि अटल वहरी वाशपई को भारत रतन दिया जाना चाहिए, आज बीजे पी की सरकार है, नरेंदर मोधी प मोहन सिंगी को उसमें सरकार जो है वो कॉंग्रेस की थी उनको मैंने लिखा था आज हमारी सरकार है तो तो फैसला करी सकती है यदिपी वो जर्नरली कोई नो कोई एक कमेटी भी बनती है तो कमेटी वगर बनी है नहीं मुझे नहीं पता है लेकिन मैं इन दुनों में चर्चा तो मैं लोगों को ये कहता हूं कि ये तो मैं मानता ही हूं कि जितने प्रधान मंत्री हुए है उनमें सबसे आउटस्टेरिंग रिकॉर्ड अटली का ही है लेकिन भारत रत्न कोई इस बात का समान या पुरुसकार नहीं है कि वो सबसे अच्छे सफल प्रधान मंत्री बने रहे मैं तो ये मानता हूं कि कोई राजनीती में ना हो तो भी भारत रत्न के लिए उपयोगत हो सकता है ये तो सब दुरुष्टी से अटल जी और एक प्रकार से अगर उनको भारत रत्न का सम्मान मिलता है तो ये उनके लिए एक उनके देश भक्ती के लिए उनके सारे जी अट्वानी जी जिन्ना विवाद को लेकर आप बहुत विवादों में रहे उस वक्त पार्टी आपका साथ चोड़ गई थी अटल वहरी वाजपई आपके साथ थे उन्होंने आपके फिवर में स्टेटमेंट भी दिया क्या इसे कह सकते हैं कि अच्छी अंडरस्टेंडिंग थी पूरी पार्टी आपके खिलाफ थी पूरी पार्टी भी खिलाफ कितनी थी मैं यह मानता हूं कर लोगों ने पढ़ा भी नहीं मैं वहाँ बोला क्या और मैं तो कोड़ किया जा इनको जीना को और जो कि जो भरशन उनका वहां पर लेबरिएट्याभ तेकमने भी मिलता कि उन्होंने प्रैक्टिकली उस बाशन में यह कहा कि इस्लामिक राज्य नहीं बनाया हमने शब्दिय नहीं कहे लेकिन अर्थ ही यही था कि मैं तो चाहता था कि ऐसा देश न बने कि जिसमें हिद्दू डॉमिनेट करे मुसल्मान के ऊपर और मुसलिम जो है वो एक दबा हुआ हो मुसल्मान जितने हैं यहां तक कि उसमें उन्होंने कहा कि अब तो अब तो हमको पाकिस्तान मिल गया और अब मैं चाहूंगा कि हिंदू अपने मंदिरों में जाएं मुसल्मान अपनी मस्जितों में जाएं और यह मान करके चले के राज्य की नजरों में हम दोनों बराबर हैं। और राज्य की नजरों में हम दोनों बराबर हैं। मैंने कहा कि यह तो लगबग वही बात कह रहा है जो हम करत कहते हैं। अटल जी से इस विशे पर बात हुई थी उस वक्त? उस समाह हुई थी, बाकी तो उन्होंने तो आलोचना नहीं की, उन्होंने तो कहा कि समझे ही नहीं, पढ़ा भी नहीं नहीं, लोगों ने जोने आलोचना की तुबारी. वाक्या है, आपने अपनी जीवनी में लिखा भी है, कि गुजरात के अंदर गुजरात धंगो के बाद बीजेपी की कारेकारने की बैठक होनी थी, अटल जी की तरफ से प्रस्ताव आया, कि नरेन मोदी का स्तीफा हो, अगर स्तीफा ना हो तो कम से कम पेशकश हो, उसका आप जी लगता है कि उनको स्तीफा देना चाहिए, और फिर मुझे कहा कि हम चलते हैं गुआ में, अगर वो स्वैमी ओफर करे, मैं उनको कहों उसके बज़ाए, वो स्वैमी ओफर करे तो अच्छा होगा, मैंने का ठीक है मैं बात कर लूँगा उनसे, और फिर मैंने बात की, और उन्हों ने गुजरात के घटनाओं के बारे में बोलने से पहले इसी से शुरू किया कि बहुत लोगों को लगा कि मैंने ठीक हैंडल नहीं किया और जाती किया, तो मैं बोलने से पहले मैं अपना थ्यायक पत्र देना चाहता हूं और फिर बोलो, तो फिर लोगों ने शोरशार कुछ आया, बहुत एक प्रकार सी युनानिमस रियक्शन हुआ, काउंसल का, कि नहीं कोई स्थिफा उगर नहीं देना, फिर अच्छा लगा है. अटल जी का जो सरकार का फंक्शन था और इस सरकार के फंक्शन में आप क्या आंतर देखते हैं? तो भी उन्होंने अच्छो चलाए है. अब मेरी तुस्थिती ठीकी है, कम से कम स्वास्त की दिरुटी से कोई चिंता की बात नहीं, लेकिन हाँ, ये ठीक है कह हम दोनों जब थे, तब एक प्रकार से, हम दोनों का आपस पूई जो ताल्बिल था, उसके कारण कोई दिक्कत नहीं होती. लेकिन आज की दिस्ट्रीम में अगर देखें, पार्टी के अंदर बहुत से चेंज आ गए हैं, जिस तरीके से पार्टी आप चलाते थे, अटल जी चलाते थे, वैसा चेंज अपना अपना तरीका होता है, फरक तो आता ही है, कोई भी हो, इस पर क्या है, और चेंज होने च चाहिए, लेकिन एज का अपसेशन नहीं होना चाहिए किसी को, और एज से अदुभव भी आता है, और ये सोचना के जिसकी उम्र इतनी हो गई, तो वो विशेश काम का नहीं है, मैं इस से सहमत नहीं हूँ. ये थे लालकिशन अडवानी, जिनका कहना है कि अटलवेहरी वाचपई के कई ऐसे पहलों हैं, जो अभी और आने बाकी हैं.